तो hello channel, welcome to my guys.
ये क्या Jumble the words खेल रहा?
Sorry तो आज हम बात करने वाले हैं डेटा क्या अनलिमिटेड है या नहीं। आज हम बात करेंगे Data Consumption के बारे में। तो जैसे कि सभी को पता ही है, अभी के समय में सभी लोग का इंटरनेट का यूज़ कितना बढ़ चुका है, खास करके तो अभी के समय में। अभी के समय तो बिना मोबाइल के एक टाइम रहा भी नहीं जा पा रहा है। वही बात करेंगे कि Data Consumption आखिर क्या है, क्या आपको क्या करना चाहिए। सिंपल सी बात है, मैं बता दूं तो Data Consumption और कुछ नहीं, आपका डेटा यूजेज है। जितना आप डेटा यूज़ करते हो आप उतना कंज्यूम करते हो। सिंपल सी बात है कि अल्टरनेटिव वर्ड है बस। तो हम इस बारे में भी बात कर लेते हैं कि क्या डेटा अनलिमिटेड होता है या नहीं। तो मैं बता दूं, जी नहीं, डेटा कभी अनलिमिटेड नहीं होता है। तो Mobile data तो आपके लिमिटेड ही आते हैं, जैसे एक दिन में one point five G B, two G B, three G B जितना भी आता होगा। अभी बहुत सारे जन, मतलब छोटे नहीं, बहुत सारे जन हो सकते हैं, जैसे मेरे Video ही कौन देखेगा, फिर भी बहुत जन बोलेंगे कि वाईफाई तो अनलिमिटेड होता है, हम तो पैसा लगाते हैं, हम लोग को तो अनलिमिटेड इंटरनेट मिलता है। तो मैं उन्हें भी बता दूं कि जी नहीं, वाईफाई भी अनलिमिटेड नहीं हो सकता। पहले आप सोच के देखो अनलिमिटेड का मतलब क्या है। अनलिमिटेड मतलब है इन्फिनिटी, मतलब जहाँ तक जाना चाहो वहाँ तक का जा सकते हो, पर ऐसा वाईफाई में नहीं होता है। तो जैसे पता है कि वाईफाई में आपको एक स्पीड लिमिट दी जाती है, जैसे कि two hundred M B per second, three hundred M B per second, एक महीने दो महीने जितने के लिए आप भराओगे डलवाओगे, मतलब रिचार्ज करोगे, छोड़ो। अगर आप एक चीज़ सोच कर देखिए, आपको दो एम बी पर सेकेंड अगर आपको मिल भी रहा है तो आप एक घंटे में आप कितना डाउनलोड कर सकते हो, एक दिन में कितना डाउनलोड कर सकते हो। आपको जो लिमिट कर दे रहा है ना स्पीड, तो इसका मतलब है कि आपका लिमिट डेटा में भी लग जा रहा है। आपका डेटा एक महीने में कितना जाएगा वो एक फिक्स हो जा रहा है, क्योंकि आपका two hundred M B per second speed दे रहा है, तो मतलब वो भी फिक्स हो जा रहा है कि आपका एक महीने में मैक्सिमम डेटा कितना होगा। तो इस हिसाब से आप नहीं कह सकते कि वाईफाई अनलिमिटेड होता है। ऐसे वाईफाई ऐसे भी अनलिमिटेड नहीं होता। आप एयरटेल के पास पैक्स देख लीजिए वाईफाई के, और भी आते हैं, उनके भी आप वाईफाई का प्लान देखिएगा तो कितना देते हैं, कोई सौ जी बी देता है, कोई तीन सौ जी बी देता है, पर फ़र्क वही है कि तीन सौ जी बी वो सब लिमिटेड होता है कि आप ऐसा नहीं कि आज तीन सौ जी बी उड़ा दिए कल दोबारा तीन सौ जी बी मिलेगा, ऐसा नहीं है, वो पूरे एक मंथ के लिए रहेगा। तो वाईफाई भी अनलिमिटेड नहीं होता है। फिर भी हम कंडीशन अपने कंट्री की बात करें तो हमारे दूसरे देशों से बहुत अच्छी है। हमारे देश में इंटरनेट बहुत ही ज़्यादा सस्ता है अगर आप कंपेयर करेंगे दूसरे देशों से। तो कुछ समय पहले Techinical Guruji और Carryminati ने कोलैब किया था, आपको पता ही होगा कि उनके चैनल में भी Video अपलोड हुआ था। तो उनमें Carryminati कहते हैं कि मैं एक जी बी पर सेकेंड का स्पीड एक महीने में मैं पैंतीस सौ रुपये देता हूँ, तीन हज़ार पाँच सौ रुपये देता हूँ एक महीने के लिए। Techinical Guruji ने कहा मैं तो एक लाख रुपये देता हूँ। तो ये है दुबई का प्राइस, मतलब सोच लीजिए कि कितना इंटरनेट प्राइस का फ़र्क है। तो ये इंटरनेट प्राइस का फ़र्क हो भी कैसे रहा है पता है, वो भी किसी की वजह से ही हो रहा है। वो है हमारे मोबाइल कंपनीज, मतलब कि सॉरी सिम कार्ड कंपनीज।
जो है एयरटेल, जियो, मेन तो जियो ही ले लीजिए। हम लोग को इतना सस्ता इंटरनेट मिल रहा है तो आपको पता भी है उन लोग को कितने का लॉस हो रहा है। एयरटेल और जियो दोनों कर्जे पे चल रही है। सुन के आपको हैरानी हुई होगी, पर ये सच बात है। दोनों कंपनीज के ऊपर लोन है, जहाँ तक मेरे को पता चला था। इसीलिए तो जियो ने वो अनलिमिटेड कॉल को बंद कर दिया, उसके बाद थोड़ा सा लिमिट लगा दिया, एक टॉक टाइम प्लान ला दिया अपने पैकेज में ही। एयरटेल ने अपना वही प्राइस जारी रखा, पर उनका प्राइस मतलब कि सौ रुपये ज़्यादा है जियो से। धीरे धीरे करके ये कंपनियां प्राइस बढ़ाएंगी, उनका जो भी लोन है हम ही से भुगतान वापस करवाएगी। तो हमारे एक व्यूअर ने हमसे एक क्वेश्चन पूछा है,
Hey, can you make a video on the Ultra Data Saving on on Samsung Galaxy J2?
तो मैं बता दूं कि ultra data saving mode Samsung में आता है, पर इसकी भी एक हार्श रियलिटी है, तो मैं आपको वही रियलिटी अभी बताता हूँ। Ultra data saving mode बल्कि कुछ नहीं, बस एक तो ग्राफ मेंटेन करता है जिसमें आपका यूजेज को मतलब कि कम कर देता है। मतलब आपको मान लीजिए आप एक घंटे में 200 सौ एम बी इंटरनेट उड़ा देते हैं, तो आपको 100 एम बी एक घंटे में उड़ाएगा। आपको ये सुनने में बहुत अच्छा लग रहा होगा, तो बहुत बड़ा काम का चीज़ है, पर दोस्तों ऐसा ऐसा कुछ नहीं। देखिए वो आपका मतलब कंजप्शन तो कम कर दे रहा है, साथ में आपका स्पीड भी 50% कम कर दे रहा है। मतलब आप 50% चीज़ यूज ही नहीं कर, मतलब ऐसा नहीं बोल सकते, मतलब है कि आप एक घंटे में 100 एम बी का काम कर रहे हैं और उधर दूसरे टाइम आप एक घंटे में 200 एम बी का काम कर रहे हैं, मतलब वर्क का भी फ़र्क हो रहा है। मतलब अगर आप कोई 200 एम बी का चीज़ डाउनलोड करते हैं तो आप एक का एक घंटे में हो जाता है, पर अगर आपका Ultra data saving mode में करेंगे तो सिर्फ 100 एम बी डाउनलोड होगा। मतलब आपका ये सिर्फ ग्राफ मेंटेन कर रहा है पर आपका स्पीड को डाउन कर दे रहा है। इसमें उल्टा आपका फ़ायदा कम लॉस ज़्यादा है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, आपका जाएगा टाइम, टाइम तो जाएगा ही जाएगा, क्योंकि आपको थोड़ा सा स्लो होगा तो आपको कोई भी चीज़ के लिए टाइम जाएगा, इंटरनेट तो यूज़ उतना ही होगा। ये हम लोग को बेवकूफ़ बना देगा, एक एक घंटे में इतना इंटरनेट हुआ, पर इंटरनेट यूज़ उतना ही होगा। हमारा जो काम करना था या फिर जो काम करेंगे वो भी कम होगा टाइम के हिसाब से, और, और आपका फ़ोन का बैटरी भी ख़राब होगा और कुछ नहीं। ये बस एक दिखावा है। तो Video एंड करने से पहले बता दूं कि बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है, Indian government is going to ban 59 apps जो कि चाइनीज़ है, जिसमें टिकटॉक का नाम भी शामिल है। तो खुशियाँ मनाओ। तो मिलते हैं अगले Video में।